हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल KAVINDRA BHAIYA पर। तो दोस्तों, आज हम लोग कक्षा 8 का महान व्यक्तित्व पढ़ेंगे। आज हम लोग पाठ 9 पढ़ेंगे। हमारे पाठ का नाम है गोस्वामी तुलसीदास। तो आज हम लोग अभ्यास प्रश्न करेंगे। चलिए देखते हैं पहला प्रश्न, तुलसीदास का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका उत्तर हो जाएगा तुलसीदास का जन्म राजापुर जो त्रिकुट में है में हुआ था। ठीक है, चलिए प्रश्न दूसरा देखते हैं। तुलसीदास में भक्त राम भक्ति कैसे उत्पन्न हुई? तो इसका उत्तर हो जाएगा तुलसीदास में राम भक्ति पत्नी की तीखी बातों के कारण उत्पन्न हुई। प्रश्न तीसरा है, रामचरितमानस की रचना कब प्रारंभ हुई? यह कितने समय तक में पूर्ण हुई? तो इसका उत्तर हो जाएगा रामचरितमानस की रचना संवत 1631 में प्रारंभ हुई। यह 2 वर्ष 7 माह और 26 दिनों में संवत 1633 में पूरी हुई। प्रारंभ हुई संवत 1631 में और इसकी जो है समय इसमें कितना लगा तो 1633 यह पूरी हो गई। चलिए प्रश्न चौथा देखते हैं। रामचरित मानस में तुलसी ने किन सामाजिक व्यवहारों का वर्णन किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा रामचरित मानस में तुलसी ने भाई भाई से, पत्नी का पति से, पति का पत्नी से, गुरु और शिष्य के प्रति, प्रजा का राजा, राजा का प्रजा से कैसे व्यवहार होना चाहिए, इसका सजीव चित्रण किया है। चलिए प्रश्न पांचवा देखते हैं। अब्दुल रहीम खान खाना ने तुलसी की प्रशंसा में कौन सा दोहा लिखा था? तो इसका उत्तर हो जाएगा अब्दुल रहीम खान खाना ने तुलसी की प्रशंसा में निम्न दोहा लिखा था। वो दोहा क्या था, चलिए देखते हैं। सुरती नरती नागती यह चाहत सब कोय, गोद लिए हुलसी फिरे तुलसी सो सुत होए। यही दोहा उन्होंने लिखा था उनकी प्रशंसा में। चलिए प्रश्न छठवां देखते हैं। सबसे बड़ा धर्म क्या है? तो इसका उत्तर हो जाएगा दूसरों की भलाई के प्रवृत्ति ही मनुष्य की सबसे बड़ा धर्म है। चलिए प्रश्न 7 नंबर देखते हैं। सही वाक्यों पर सही और गलत वाक्यों पर गलत का निशान लगाइए। चलिए देखते हैं। क नंबर है तुलसीदास समन्वयवादी कवि थे, यह सही है। ख नंबर है हरिद्वार में तुलसी को श्री राम के दर्शन हुए, यह गलत है। ग नंबर है रामचरितमानस विश्व का सब विश्व का अद्वितीय ग्रंथ है, यह सही है। घ नंबर है तुलसीदास ने संपूर्ण भारत की यात्रा की, यह गलत है। तो दोस्तों इसमें इतना ही प्रश्न उत्तर था। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। धन्यवाद।